नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. तुलसी का पौधा हमारे घर का वास्तु दोष भी दूर करता है और जीवन में सुख समृद्धि का वास भी होता है और माँ लक्ष्मी का रूप माना जाता है तुलसी के पौधे को। आज हम आपको इस शुक्रवार के दिन तुलसी का वो कौन सा विशेष प्रयोग करना चाहिए कि जीवन की तमाम परेशानियाँ समाप्त हो जाए। देखिए, तुलसी का पौधा आने वाले विपत्तियों के बारे में भी बताता है। ये सुनकर शायद आपको अटपटा लगे, लेकिन ये सच है, क्योंकि परिवार के आर्थिक स्थिति और घर वास्तु के बारे में तुलसी से बहुत कुछ जाना जा सकता है। वैसे आप अपने घर में जब भी तुलसी का पौधा लगाइए तो उत्तर या उत्तर पूरब का दिशा ही चुनिए, क्योंकि इस दिशा में तुलसी का पौधा लगाने से आपके जीवन में बरकत होने लगती है। वैसे तो हर कोई रोज रोज तुलसी में जल चढ़ाते हैं, लेकिन अगर हम शास्त्रों की माने तो रविवार के दिन एकादशी तिथि को और चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण साथ ही अमावस्या के दिन तुलसी में जल नहीं अर्पित करना चाहिए। तुलसी के पत्तों को तोड़ना भी नहीं चाहिए इन दिनों में। लेकिन रविवार के दिन आप चाहें तो तुलसी में जल की जगह थोड़ा सा दूध, एक चम्मच दूध आप अर्पित कर सकते हैं और ऐसा करने से जीवन में बरकत बनी रहती है। लेकिन आज चूंकि हम शुक्रवार का विशेष प्रयोग के बारे में बात कर रहे हैं, भगवान श्री हरि को तुलसी बहुत पसंद है और इनकी पूजा में तुलसी अर्पित करने का विशेष विधान है। आप कुछ नहीं भी अर्पित करें, दो तुलसी के पत्ते अर्पित कर दें तो भगवान श्री हरि श्री कृष्ण की कृपा आप पर बरसती है। वैसे अगर आप तुलसी को किचन के पास लगाते हैं तो इसके बेनिफिट बहुत अलग मिलते हैं, क्योंकि पारिवारिक जीवन में जो कलह कलेश है वो समाप्त हो जाता है, आपके घर का वास्तु दोष दूर होता है। और तुलसी को भूल कर भी घर के दक्षिण कोने में या दक्षिण पश्चिम दक्षिण पूरब कोने में मत लगाइएगा, क्योंकि दक्षिण साइड तुलसी नहीं लगाना चाहिए, वास्तु दोष पैदा करता है। अगर आपके घर में बेटी है, बहन है, शादी नहीं हो पा रही, तब ऐसे में तुलसी को आप अग्नि कोण में रखें विशेष प्रयोग के लिए, याद रखिए। और बेटी को या बहन जो भी हैं शादी के लिए, उनको कहें कि रोज एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें। ऐसा करने से विवाह के योग बनेंगे। लेकिन दक्षिण पश्चिम में जो तुलसी है ना, अगर आपके घर में रखा हुआ है, जगह नहीं है, तब ऐसे में आप मान लेते हैं दक्षिण पश्चिम में रखा है तो रोज़ सुबह या फिर शुक्रवार के दिन एक विशेष प्रयोग करें। तुलसी तुलसी में आप थोड़ा सा कच्चा दूध अर्पित करें और थोड़ी सी मिश्री अर्पित करें, तो आपके जीवन के बहुत सारी परेशानियां समाप्त हो जाती है।
कहते हैं कि तुलसी आपके घर परिवार में होने वाली बुरे संकेतों का पहले ही चीज़ों का संकेत दे देती है। अगर आपके घर में कोई मुसीबत आने वाली है तो तुलसी पहले ही चली जाती है, क्योंकि दरिद्रता, अशांति, क्लेश के बीच तुलसी निवास नहीं करती। आप देखिएगा, अगर आपके घर के तुलसी मुरझाने लगे हैं या तुलसी के पत्ते बहुत तेज़ी से झड़ने लगे हैं तो इसका मतलब है आपके घर में वास्तु दोष आने वाला है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए क्या करेंगे? एक तो सूखी हुई तुलसी को तुरंत हटाइए और नई तुलसी लगाइए। वैसे तुलसी के बहुत सारे चमत्कारी फायदे हैं, लेकिन शुक्रवार के दिन शाम में क्या किया जाए, आइए जानते हैं। पुराणों में कहा गया है, जिस घर में तुलसी की रोज पूजा होती है, माँ लक्ष्मी वहाँ से छोड़कर कहीं नहीं जाती। अगर आपके घर के तुलसी के पौधे में मंजरी आ गई है तो उसे तोड़कर भगवान श्री हरि के चरणों में अर्पित कर दें। तोड़ते समय देख ध्यान दीजिएगा, मंजरी के साथ एक या दो पत्ते जरूर रहें, सिर्फ मंजरी अर्पित नहीं की जाती। शुक्रवार की शाम में एक विशेष उपाय करने का विधान है। तुलसी के पास एक घी का दिया जलाएं और तुलसी की परिक्रमा करें ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए, कम से कम नौ बार, सात बार या ग्यारह बार। इसके बाद आप तुलसी की दो पत्ती जो पास में गिरी हुई है आप लीजिए और अपने तकिए के पास रखकर सो जाइए। अगले दिन उन तुलसी के पत्ते को उठाइए और मिट्टी वगैरह में दबा दें। आपके जीवन में जो भाग्योदय में अवरोध आ रहा है वो समाप्त होता है, आपका भाग्योदय हो जाता है। तो शुक्रवार के दिन ये विशेष प्रयोग कर सकते हैं। और तुलसी के नीचे जब दीपक जलाइएगा तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय या फिर कृष्ण शब्द एक मंत्र है, कृष्ण कृष्ण शब्द का उच्चारण कर सकते हैं। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।